ये देखिए, ये डब्बे जो हैं, ये इसमें जो पैसेंजर्स हैं, सबसे पहले ये तस्वीरें मौके की हैं जहां पर पैसेंजर्स लोगों को निकालने की जो कोशिश कर रहे हैं वो करते हुए दिखाई दे रहे हैं। डब्बे पलटे हैं, एसी कोचेज़ हैं और कुछ हमें कोचेज़ स्लीपर क्लास के भी दिखाई दे रहे हैं। काफ़ी भीड़ भाड़ और यहाँ पर जो पैसेंजर्स हैं वो ही सबसे बड़े अभी रेस्क्यूअर के तौर पर उभरे हैं। जो लोग जिन्हें चोटें नहीं आई हैं वो सारे लोग ऐसे लोगों को निकालने की कोशिश करते दिखाई दे रहे हैं जो लोग इस वक्त डब्बे में फंसे हुए थे। तो उन लोगों को निकाल करके शासन प्रशासन की तरफ से जल्द से जल्द जो आसपास के अस्पताल हैं उनमें पहुंचाने की कोशिश हो रही है और तत्काल जो भी बेस्ट पॉसिबल रिलीफ हो सकता है वो दिया जा रहा है।
जी
तो इस वक्त जो मृतकों की संख्या की पुष्टि हुई है वो 2 की हो गई। हालांकि हमें जो लखनऊ, जो गोरखपुर NER का हेडक्वार्टर गोरखपुर में है, वहां से जो हमें जानकारी मिली है लगभग 4 लोगों की मौत की बात कही जा रही है, लेकिन पुष्टि फिलहाल 2 की हुई है। शासन की तरफ से कुछ और जो यहाँ पे जो एक जानकारियाँ वो इकट्ठी की जा रही हैं और लगातार जो वीडियोज़ आ रहे हैं उन वीडियोज़ में हम देख रहे हैं कि राहत के तौर पर जो पैसेंजर्स हैं वो लोगों की मदद कर रहे हैं।
रणवीर, ये जो आप जानकारी दे रहे हैं 2 लोगों के मारे जाने की जो खबर अपडेट जो इस वक्त आई है, जो पुष्टि हुई है, और 20 लोगों के घायल होने की, ये उत्तर प्रदेश प्रशासन की ओर से खबर है?
जी बिल्कुल, ये राहत आयुक्त की तरफ से ये कंफर्म किया गया है। राहत आयुक्त उत्तर प्रदेश के हैं, उनकी तरफ से ये कंफर्म किया गया है कि 2 लोगों की मौत और 20 लोगों की पुष्टि। साथ ही जो मेडिकल टीमें हैं वो मेडिकल 40 मेडिकल स्टाफ भेजे गए, वहाँ पहुँच गए हैं, कुछ और को भेजा जा रहा है और 15 एम्बुलेंसेस की व्यवस्था हो गई है, कुछ और एम्बुलेंसेस को भेजा जा रहा है। ये सारी जानकारी उत्तर प्रदेश का जो राहत आयुक्त का कार्यालय है वहाँ से हमें दी गई है। तो ये बिल्कुल पुष्ट खबर है कि 2 की मौत की पुष्टि और 20 लोग घायल। तो ये फिलहाल जानकारी जो है एक तरह से बिल्कुल पुष्ट है। अब इसके बाद जैसे जैसे आंकड़े अपडेट होते जाएंगे वैसे वैसे आंकड़े आएंगे और 10 से 12 डब्बों के पलटने की बात जो है वो पहले आई थी कि पहले बताया गया कि 4 डब्बे, उसके बाद फिर बताया गया कि जो कुल डब्बों की संख्या है वो लगभग करीब 10 से 12 हो सकती है।
जी
जी।
तो एक बार फिर से एक बड़ा रेल हादसा ये दिखाई पड़ रहा है। 10 से 12 डब्बों के पलटने की खबर आ रही है और रणवीर जैसे बता रहे थे, आंकड़े जो अब उनके पास आ रहे हैं, 20 लोग इसमें घायल बताए जा रहे हैं, 2 लोगों के मारे जाने की पुष्टि हुई है। ये संख्या हताहत लोगों की, घायलों की और बढ़ सकती है। ये तस्वीरें जो हैं ये शुरुआती तस्वीरें हैं जो मौके से आई हैं। दुखद रेल हादसा एक के बाद एक जिस तरीके से रेल हादसे हो रहे हैं, 17 जून को एक हादसा हुआ जिसमें 10 लोगों की मौत हो गई और उसके बाद अब ये हादसा हुआ है जिससे बड़े सवाल अब रेलवे सेफ्टी को लेकर उठ रहे हैं।